ये जहाँ जाते हैं गर्मी बढ़ जाती है, चाहे वो इंडस्ट्री, कोई भी इंडस्ट्री। आजकल मनोज जी कुछ ज़्यादा ही गुस्से में रह रहे हैं। सर कौन है जो आपको गुस्सा दिला रहा है?
इसलिए है जहाँ बर्तन रहेंगे वहाँ खड़खड़ की आवाज़ तो होगी ही, हो जाता है कभी कभी, फिर सब प्यार से जाते हैं, फिर उठते कंट्रोल करना चाहिए, गुस्सा नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए हम सब एक ही परिवार के लोग हैं, लेकिन जब बात ऊपर चली जाती है तो भावनाएं हैं छलक ही जाती हैं। मैं मैं ना किसी को पर्सनली टारगेट करके मैं कभी कुछ नहीं बोलता हूँ, जो सच रहता है वो सच बोलता हूँ मैं। फिर ये नहीं सोचता कि मेरा नुकसान होगा कि फ़ायदा होगा। खेसारी जी ने और अक्षरा ने और तमाम लोगों ने बादशाह को ले आना चाहिए, अच्छी बात है, उसको और बढ़िया से करना चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि इसको जर्मनी नहीं अमेरिका में ले जाके शूट करो। सब यहाँ अपनी ज़मीन तलाश रहे हैं, सब हज़ार किलोमीटर पंद्रह सौ किलोमीटर से आए हुए हैं, सब अपनी मंजिल ढूंढ रहे हैं और अपनी मंजिल को ढूंढने में सब यहाँ तालाब में तैर रहे हैं। सबको अपना शिकार चाहिए, मछली चाहिए। मैं आपसे बेहतर, मैं आपसे बेहतर, जब मैं आपसे बेहतर, मैं आपसे बेहतर होता है तो बेहतर चीज़ें निकलती हैं।
रेडी? नमस्कार, आप सबका स्वागत है UNN मीडिया पर और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। तो भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़े तमाम विवाद हो या तमाम बातें हो या फिर आने वाले प्रोजेक्ट से लेकर हमारे साथ एक शख्स है जिनसे हम बात करने वाले हैं। उनको वैसे तो टाइगर कहते हैं और इस वक्त लखनऊ में बड़ा तेंदुए का भी प्रकोप है। तो पहले टाइगर से मिलवाते हैं। मैं बात कर रही हूँ मनोज जी का। सर, आप तेंदुए को भगाने के लिए लखनऊ आए हैं लग रहा है, बताइए सर।
जो समझ लीजिए।
<laughs> वैसे तो टाइगर जी का है कि चाहे रियल वाला तेंदुआ हो चाहे भोजपुरी वाले होते हैं ना सर, उनको सर तेंदुआ बोलेंगे या फिर जो पीठ पीछे बार करते हैं उनको क्या बोलेंगे सर, लोमड़ी बोले? उनके लिए भी पूरा सामने से एकदम जवाब देते हैं।
ठीक है, हर इंडस्ट्री में हर जगह पर दो तरह के लोग होते हैं, सबका स्वागत है, उनका भी स्वागत है, उनका भी स्वागत है।
सर आ, अब तक आपने भोजपुरी इंडस्ट्री में कितनी फिल्में कर ली होंगी लगभग?
मैंने काउंट नहीं किया, लेकिन मुझे लगता है तीन सौ के आसपास या तीन सौ पार भी हो गई होगी।
और अब तक आपने कितने इंडस्ट्री में काम किया होगा, कितने लैंग्वेज में, लाइक बॉलीवुड हो गया, साउथ का भी आप कर ही रहे हैं, कितने भाषा हो गए सर?
मैंने अभी तेलुगु किया और एक गुजराती की थी, बंगाली में भी एक किया है बस, और हाँ बस इतने किया, भोजपुरी किया, हिंदी किया।
सर पाँच छः तो हो ही गए।
हाँ, पाँच छः।
और इस वक्त आप लखनऊ में हैं और यहाँ पे भाई ठंडी बहुत बढ़ गई है, लेकिन हमारे टाइगर जी को बिल्कुल ठंड नहीं लगती है। ये जहाँ जाते हैं गर्मी बढ़ जाती है, चाहे वो इंडस्ट्री, कोई भी इंडस्ट्री हो सर। तो मैं जानना चाहूँगी हमारे दर्शकों को बताएं कि हम लखनऊ, आप लखनऊ क्यों आए, कोई नया प्रोजेक्ट या किसी फिल्म के लिए?
नहीं, लखनऊ देखिए, लखनऊ से तो वास्ता बहुत पुराना है, हमारा घर भी यहाँ है, लेकिन बहुत दिनों से ना अपनी एक होम प्रोडक्शन की फ़िल्म प्लान कर रहा था, नहीं हो पा रहा था, तो कोई ना कोई वजह थी, कहीं कोई बोलता था इस हीरो की जगह इस हीरो को ले लीजिए, ऐसे कर लीजिए, वैसे कर लीजिए। तो मन में था कि अपना भी एक सिनेमा बनाऊँ। तो मैं और हमारे छोटे भाई हैं आलोक, हम दोनों लोग मिल कर के एक ज्वाइंट वेंचर हमने बनाया है। हम मिल के प्रोड्यूस भी कर रहे हैं और मिल कर के हम डायरेक्ट भी कर रहे हैं। तो वही फिल्म का लोकेशन देखने आया था। पंद्रह जनवरी से तीस जनवरी तक हम यहाँ शूटिंग करने जा रहे हैं। फिल्म का नाम है मझधार।
क्या बात है, नाम से ही लग रहा है कि काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है और आलोक जी भी हैं तो जाहिर सी बात है धमाल होने वाला है फिल्म में भी और फिल्म के सेट पर भी। क्या बोलते हैं सर?
जी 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 बिल्कुल। तो हम लोग तो लागल रहा बतासा के सेट में भी खूब एंजॉय करते थे।
सो, यहाँ पे अब शूटिंग होने वाली है और नया प्रोजेक्ट है मझधार के लिए तो ढेर सारी बधाई। वैसे आज मनोज जी का एक अलग रूप देखने को मिल रहा है। आजकल मनोज जी कुछ ज़्यादा ही गुस्से में रह रहे हैं। सर कौन है जो आपको गुस्सा दिला रहा है?
नहीं नहीं, गुस्सा वाला बात नहीं है, अब ख़त्म हो गई चीज़ें। अब कभी कभी हर इंसान का होता है भाई, बाप बेटे से भी गुस्सा हो जाता है, भाई भाई से गुस्सा हो जाता है। तो हमारी एक छोटी सी इंडस्ट्री है और हम इंडस्ट्री के सब हिस्सा हैं, सब भाई बहन हैं। बट ऑब्वियसली है, जहाँ बर्तन रहेंगे वहाँ खड़खड़ की आवाज़ तो होगी ही। हो जाता है कभी कभी, फिर सब प्यार से हो जाते हैं, फिर उठने बैठने लगे।
लेकिन मनोज जी जल्दी इन सब चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होते हैं। जैसा कि अगर बात किया जाए आपके खुद के चैनल का, तो आप उस पर हर चीज़ हर मुद्दे पे एकदम खुलकर बोलते हैं। पहली बार हमें कोई गुस्से वाला वीडियो मनोज जी का देखने को मिला।
हाँ, कभी आ जाता है भाई, कोई गुस्सा दिला देगा तो कंट्रोल करना चाहिए, गुस्सा नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए हम सब एक ही परिवार के लोग हैं, लेकिन जब बात ऊपर चली जाती है तो भावनाएं हैं, छलक ही जाती हैं, क्या करेंगे आप।
सर भोजपुरी आपको नहीं लगता कि दो हिस्सों में बट रहा है, एक एल्बम इंडस्ट्री और एक फिल्म इंडस्ट्री?
नहीं देखिए, पहली बात यह है कि आ, मैंने ना कल रत्नाकर जी का एक इंटरव्यू देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा, बड़ा सुलझा हुआ इंटरव्यू उन्होंने दिया था। जो मैं मैं ना किसी को पर्सनली टारगेट करके मैं कभी कुछ नहीं बोलता हूँ, जो सच रहता है वो सच बोलता हूँ मैं। फिर ये नहीं सोचता कि मेरा नुकसान होगा कि फ़ायदा होगा। जहाँ अच्छाई है वहाँ अच्छाई बोलता भी हूँ। एल्बम इंडस्ट्री आज से थोड़ी है, एल्बम इंडस्ट्री तो चली आ रही है। टी सीरीज आप नाम ले लीजिए, वो गुड्डू रंगीला से लेकर के और छैला बिहारी से लेकर के और मनोज तिवारी जी से लेकर के और दिनेश लाल यादव निरहुआ, पवन सिंह, सब एल्बम इंडस्ट्री चली आ रही है, आज से थोड़ी चल रही है। वीडियो बन रहे हैं और उसके गाने बन रहे हैं। बट ये है कि एल्बम इंडस्ट्री को अभी थोड़ा सा बड़े लेवल पे ले गए लोग। जैसे अभी दुबई कोई शूट कर रहा है और पवन जी ने तमाम आ, हिंदी
वो हेलीकॉप्टर ले आए तो कोई जर्मनी में जाकर शूट कर रहा है, लेवल बढ़ गया।
अच्छी बात है, देखिए अच्छी बात है, खेसारी जी ने और अक्षरा ने और तमाम लोगों ने बादशाह को ले आना चाहिए। मुझे इसमें तो इस बात यह है कि चलो वो एक म्यूज़िक सेक्शन है, वो म्यूज़िक एरिया है, वो गाना है, तो दो हिस्सों में तो इंडस्ट्री का बंटने का कोई सवाल नहीं उठता। देखिए इसी इंडस्ट्री का हिस्सा थिएटर भी है, रंगमंच भी है, जैसे हिंदी सिनेमा है, हिंदी रंगमंच भी है, हिंदी एल्बम भी है। तो हिंदी रंगमंच, मराठी रंगमंच, ये लोग अपने चरमोत्कर्ष पर हैं। भोजपुरी का रंगमंच करते हैं लोग, उसकी तरफ किसी का अभी तक ना मीडिया का ना हमारे इंडस्ट्री के लोगों का। तो अब ये कहना कि तीन खेमे में बट गई है, एक थिएटर है रंगमंच, एक एल्बम है, एक सिनेमा है, नहीं, सब एक ही हैं, घुमा फिरा के सब एक ही विधाएं हैं, उसी का हिस्सा हैं। अच्छी बात है, उसको और बढ़िया से करना चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि इसको जर्मनी नहीं अमेरिका में ले जाके शूट करो, बड़े लेवल पे शूट करो। हाँ, जो प्रॉब्लम्स हैं दर्शकों को कि भाई थोड़ा साफ़ सुथरे गाने होने चाहिए, तो अब तो वो भी देख देख रहा हूँ धीरे धीरे अच्छा हो रहा है, तो अच्छी बात है, इसमें दो खेमा नहीं कर सकते।
सर पहले तो ये लड़ाई था कि साफ गाने नहीं आ रहे हैं, अब गाना आना आ गया तब किसका कितने बजट का गाना है, किसने किसको गा गवाया, उसको लेकर अब विवाद हो गया है। मतलब ये लग रहा है कि आपको लाइफ में इन फ्यूचर कभी ये चीज़ें हमारे जो हीरो हैं, हमारे जो सुपरस्टार्स हैं, उनके मन से ख़त्म होने वाला है कि हम ही हैं तो हम ही हैं।
देखिए ये ह्यूमन नेचर है, ये जीवन में कभी किसी का किसी भी दुनिया में किसी इंडस्ट्री में नहीं ख़त्म होता, और ये होना भी चाहिए। प्रतिस्पर्धा की लड़ाई होनी चाहिए। जब तक एक दूसरे से अच्छा करने की लड़ाई नहीं होगी तब तक अच्छा कुछ होगा नहीं। मैं आपसे बेहतर, मैं आपसे बेहतर, जब मैं आपसे बेहतर, मैं आपसे बेहतर होता है तो बेहतर चीज़ें निकलती हैं, तो इसको मैं बुरा भी नहीं मानता।
अच्छा, इंडस्ट्री में अगर अंदर की बात की जाए तो इंडस्ट्री दो गुट में भी बढ़ चुका है। एक सीधे बोलती हूँ, एक पवन जी का गुट हो गया है, एक खेसारी जी का गुट हो गया, इसे देखने को मिलता है। लेकिन जब इन्हीं स्टार्स में जब विवाद होता है तो सिर्फ मुझे मनोज टाइगर जी ही बोलते नजर आए, निरहुआ जी बोलते नजर आए, बाकी लोग क्यों नहीं? क्या आ, उनका ये डर रहता है कि मैं बोलूँगा तो फिर इनके साथ काम करने का मौका नहीं मिलेगा?
देखिए पहली बात तो कुछ गुट उट में नहीं बटा है, सब यहाँ अपनी ज़मीन तलाश रहे हैं, सब हज़ार किलोमीटर पंद्रह सौ किलोमीटर से आए हुए हैं, सब अपनी मंजिल ढूंढ रहे हैं और अपनी मंजिल को ढूंढने में सब यहाँ तालाब में तैर रहे हैं। सबको अपना शिकार चाहिए, मछली चाहिए, मतलब टारगेट चाहिए, सबको अपनी मंजिल चाहिए जो करने आए हैं। अब एक आदमी अपना परिवार है, उसकी बीवी है, बच्चे हैं, वो सच को सच बोलने में डरते हैं, उनका किचन भी तो चलाना है, उनकी अपनी मजबूरी है। एक बात। दूसरी बात, गुट में मैं मैं ऐसा समझता हूँ कि गुट जैसी कोई चीज़ है नहीं। ठीक है, कभी कोई वक्तव्य आ गया तो वो उनकी तरफ से बोल दिए, जो जिसके साथ बोल रहा है कि इमोशनल इमोशनल अटैचमेंट होता है, उस अटैचमेंट में लोग एक दूसरे के लिए बोल देते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि ये एक ही जगह नहीं होता, ये हर जगह होता है, परिवार में भी होता है, कारपोरेट में भी होता है, ये किसी इंडस्ट्री में भी होती है, इंडिया के हर इंडस्ट्री में होती है। रही बात हमारी इंडस्ट्री की, तो क्या है कि ना अभी हमारी इंडस्ट्री खुद ही संघर्ष कर रही है, हमारी इंडस्ट्री अभी स्टैब्लिश ही नहीं हुई है। हम एक्टर संघर्ष कर रहे हैं वो अलग बात है, हमारी इंडस्ट्री ही संघर्ष कर रही है। तो इसलिए ये छोटी चीज़ें भी हमें बहुत बड़ी लगती हैं, और कोई बात नहीं है। बाकी धीरे धीरे ये सम टाइम होता है, दस दिन कुछ अच्छा हुआ, अपन आप एक महीने बाद देखिएगा वही एक प्लेटफॉर्म पे नज़र आएंगे सब।
बिल्कुल बिल्कुल। सर मुझे आपकी एक बात बहुत अच्छी लगी थी, आपका जब पहला वीडियो आया था जिसमें आपने खेसारी जी की बहुत तारीफ़ की, लेकिन जब खेसारी जी का एक छोटा सा वीडियो वायरल हुआ तो उस चीज़ को आपने विरोध किया। चीज़ अच्छा लगा कि आप कैसे बोल सकते हैं, वो पाँच लाख वाली बात को लेकर आप बहुत रिएक्ट किए थे कि भाई हम मेहनत का खा रहे हैं। ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि एटलीस्ट कोई तो है जो सामने से कह रहा है कि भैया आप गलत हैं। बाकी उन लोगों ने तो बोला जिनका नाम था, लेकिन कोई हट के बोला तो वो मनोज जी थे। लेकिन सेम दो दिन बाद कहें या एक दिन बाद कहें, अक्षरा जी ने सेम बात बोला, उस पर आपने कोई रिएक्शन नहीं दिया।
मैंने एक्चुअली अक्षरा का इंटरव्यू सुना ही नहीं, अभी तक नहीं सुना। दूसरी बात क्या है, आप अपने बेटे को, आप अपने छोटे भाई को उसकी अच्छाइयों पर तारीफ भी करते हैं, अगर कोई गलती करता है तो डांटते भी और मारते भी हैं। मेरा खेसारी जी हों, पवन हों, जितने भी स्टार हैं, बाकी लोग, किसी से कोई व्यक्तिगत दुश्मनी थोड़ी है। अगर आप मुझे भैया कहते हैं, आप मुझे सीनियर समझते हैं, या आप अपने घर का हिस्सा समझते हैं तो मैं बोलूँगा। अगर आप जिस दिन कह देंगे कि भैया आप हमारे कुछ नहीं हो, उस दिन कुछ नहीं बोलूँगा। आप अच्छा करते हैं, आप पैर छूते हैं, आप सम्मान करते हैं, इसमें सच्चाई है, इसमें झूठ थोड़ी है, सम्मान करते हैं आप। लेकिन अब जब वो वीडियो देखा मुझे बुरा लगा, तो ठीक है, अब वो किस संदर्भ में बोला, किस सिचुएशन में बोला वो जानते होंगे। लेकिन क्या है, यहाँ हम भोजपुरियों का ना बड़ा विशाल हृदय है, हम कलाकारों का बड़ा विशाल। कभी उसने अपना गुबार निकाला, उसने गुबार निकाला, ऐसा ठंडे हो गए, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। गलतियों से सबक लो, आगे ऐसी गलती मत करो, खत्म बात। इसमें करना क्या है, चलना सबको साथ साथ ही है, हम सब एक सिक्के के पहलू हैं, दो पहलू हैं, इधर भी उधर भी, हमको चलना साथ में ही है।
क्या बात है सर।